जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। Indians must know about this Indian crew saved Americans in Baltimore bridge collapse.
तो अमेरिका वाले तो बहुत कहते थे हम जो कंस्ट्रक्शन करते हैं वैसा दुनिया में कोई नहीं कर सकता, इमारतें वगैरह जो भी हो, ब्रिज हो, रोड हो, ऐसा कहीं नहीं हो सकता।
Hmm,
अब कहा गया एक जहाज टकरा गया, पूरा का पूरा रोड, करीबन ब्रिज जो था वो तीन किलोमीटर था और लोहे का भी बना हुआ था, वो सब कुछ खत्म एक ही झटके।
bridge collapse हो गया। ओह।
तो चलिए दोस्तों पहले वीडियो देखते हैं, आशा करेंगे पसंद आएगा और पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा।
और चैनल पर पहली बार आए, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिए।
चलिए स्टार्ट करते हैं।
नमस्कार नहीं welcome you all to Study IQ। मैं हूं प्रशांत धवन। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। यूजुअली मैं आपको कहता नहीं हूं कि एक वीडियो को शेयर करिए, मगर ये जो मैसेज है इस वीडियो में, you need to share this. Now आज के समय जो बाइडन पूरे देश के सामने, अपने कंट्री के लोगों के सामने ये कहते हैं कि जो बाल्टीमोर ब्रिज कोलैप्स हुआ है वहां पर इंडियन क्रू ने कई अमेरिकन्स की जान बचाई है। और ये बात बोलना बहुत ही इंपॉर्टेंट था क्योंकि भारतीयों के खिलाफ रेसिज्म अमेरिकन सोशल मीडिया पे ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका था। नाउ जो ये सारा इशू है बिल्कुल डिटेल में आपको समझाता हूं, everything will become crystal clear. Now recently आपको याद होगा ये जो वीडियो है ये दुनिया भर में हो गई थी वायरल। यहाँ पे आप देख पाओगे ये एक कार्गो शिप है, ये एक अमेरिकन ब्रिज के पिलर से टकराएगी और उसके बाद पूरा ब्रिज गिर जाएगा। पूरी दुनिया ये वीडियो देखकर शॉक थी। अब अचानक से क्या होता है कि इस पूरे इंसिडेंट से रिलेटेड और डिटेल सामने आते हैं और एक डिटेल में ये लिखा होता है कि जो 22 लोगों का क्रू था इस शिप में वो इंडियन थे।
ओ,
ठीक है, ये आपने देखा।
एक ही झटके में खत्म।
अब आप इमेजिन कर सकते हैं जैसे ये न्यूज़ सामने आई ना कि क्रू इस शिप का इंडियन था, अमेरिकन सोशल मीडिया पर इंडियंस के अगेंस्ट जो रेसिज्म स्टार्ट हो गया ये मैं आपको दिखाना चाहता हूं। अब इधर आप देख पाओगे एक ट्विटर हैंडल ने ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से ये इमेज बना दी और यहाँ पर इंडियंस को दिखाया गया है, गलत तरीके से मजाक बनाया गया है। आई मीन लोगों की जान जा सकती थी यहाँ पर। थैंकफुली 22 इंडियंस बच गए यहाँ पे। बट मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि अमेरिकन्स को, कई अमेरिकन्स को मौका मिल गया कि चलो ठीक है अब खुल के रेसिज्म करते हैं। अब फिर ये वाली ट्वीट देखिए, यहाँ पे एक आदमी कहता है आपको एक फैक्ट बताता हूँ, जो 22 लोग थे जो इस शिप को हैंडल कर रहे थे, जो क्रू था इस शिप का, ये सब इंडिया से आए थे। इंडिया ने एक हमारा पूरा ब्रिज ही डिस्ट्रॉय कर दिया। अब आप सोच कर देखो, इंडिया ने हमारा ब्रिज ही डिस्ट्रॉय कर दिया। अब ये मत सोचना कोई गुमनाम सा ट्विटर हैंडल होगा, कितने लोगों ने देखा होगा इसको, 10 मिलियन लोगों ने देखा है, 10 मिलियन लोग। मैं एक कंपैरिजन के लिए आपको बता रहा हूँ, मेरी वीडियो की मैक्सिमम व्यूज आप मान के चलो 2 मिलियन या 1 मिलियन इसके बीच में ही रहते हैं। 10 मिलियन व्यूज ऐसी रेसिस्ट ट्वीट। और बहुत लंबे समय बाद जो ट्विटर का इनका खुद का एक फैक्ट चेकिंग क्रू है, उनको नीचे ये बात ऐड करनी पड़ी कि देखिए चाहे 22 लोग जो क्रू मेंबर थे वो इंडियन थे, मगर जो पायलट, दो पायलट इस शिप को चला रहे थे वो दोनों लोकल थे, दोनों अमेरिकन थे। ये बात बार बार बतानी पड़ी लोगों को, नहीं तो लोग इस टाइप के जो रेसिस्ट कार्टून्स है ना, यहाँ पे एक लड़की दिखाई है, ये मतलब कह रही है कि हमारी इकोनॉमी को और फॉरेन वर्कर्स चाहिए, और फिर तभी ये जो शिप है ये गिर जाती है। ये बेसिकली बता रहे हैं कि देखो फॉरेन वर्कर जब हम इंडिया से लाए तो हमारा जो ब्रिज है ये गिर जाता है। मैं आपको बता नहीं सकता इंडियंस के अगेंस्ट रेसिज्म इतना रैम्पेंट हो चुका था, और इसका एक रीज़न भी है। मैंने रिसेंटली एक बात नोट करी थी, मैं आपके अटेंशन में ये चीज़ लाना चाहता हूँ। अब एक मिनट के लिए ये ट्वीट देखिए, यहाँ पे एक आदमी है रोथमुस के नाम से, ये कहता है कि I blame Eat Pray Love for making white women believe that third world is a cure for their depression. Eat Pray Love एक मूवी आई थी जूलिया रॉबर्ट्स की, उसमें दिखाया गया कि एक महिला है अमेरिका में, उसको डिप्रेशन सा हो जाता है और वो इंडिया में आती है, आध्यात्म को खोजती है और शी फील्स बेटर, उनको ज़िंदगी में हेल्प मिलती है। अब उसके नीचे ये एक आर्टिकल डालते हैं, डेट मिसिंग है, नोट करना, डेट एडिटेड आउट है, और यहाँ पे लिखा है कि एक महिला भारत में आई अपना डिप्रेशन क्योर करने के लिए, उनका बलात्कार हो गया और उनको मार दिया गया। नीचे इलॉन मस्क कहते हैं यस, ये जो ट्वीट है ना ऊपर इनकी, इससे ये एग्री कर रहे हैं कि हाँ, कि जो वाइट वुमेन है, आपके लिए कॉकेशियन महिला है यूरोप की और यूएसए की, उनको थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज, जिसको ये इंडिया कह रहे हैं, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में नहीं जाना चाहिए। और इलॉन मस्क यहाँ पे यस कह रहे हैं। और सबसे अजीब बात पता है क्या है, ये केस छः साल पुराना है। ये लिथुआनिया की एक महिला थी, केरला गई थी और बहुत दुखद इंसिडेंट था। मुझे जेन्युइनली एज एन इंडियन बहुत बहुत ज़्यादा बुरा लगा जब ये न्यूज़ सामने आई थी। बट आप छः साल पुराने केस को, मतलब उसकी डेट इरेज करके आप पोस्ट करते हो और एक कंट्री को थर्ड वर्ल्ड कह देते हो और ये कहते हो कि वहाँ पे नहीं जाना चाहिए, और जो वेबसाइट है, जो प्लेटफॉर्म है, उसका मालिक है, वो कहता है कि या सही है, थर्ड वर्ल्ड नहीं जाना चाहिए। अब यहाँ पे आप सोच सकते हैं ये तो मेंटेलिटी है, इंडियंस के अगेंस्ट रेसिज्म क्यों नहीं होगा। और मैंने एक बात नोट करी थी कि इलॉन मस्क की इस ट्वीट के नीचे ना कई इंडियंस ने लिखा कि वो इंडियन अमेरिकन स्टूडेंट्स का क्या जो हाल ही में मारे गए हैं यूएसए में, उनका क्या, मतलब वहाँ पे जान की कोई कीमत नहीं है, उनको मीडिया अटेंशन नहीं मिलेगी, वहाँ पे अमेरिकन नहीं बोलेंगे कि वी आर अशेम्ड के इंडियन स्टूडेंट हमारे यहाँ पढ़ने आए थे, मारे गए, और वो भी बहुत सारे मारे गए हैं। यहाँ पे आप देख पाओगे पिछले कुछ सालों में many Indian students died in US. तो डिस्पैरिटी बहुत ज़्यादा है। देखिए, मतलब आप अगर एक गलत कहीं पे कुछ हुआ है उसको कंडेम करते हैं तो you should be able to condemn other things as well. ना मुझे एक बात अच्छी लगी वैसे, एक बार को अमेरिका के बहुत सारे लोगों ने सोशल मीडिया पर इंडियंस के अगेंस्ट लिखना स्टार्ट कर दिया था, बट अमेरिकन प्रेसिडेंट और इवन बाल्टीमोर के मेयर, जो जगह है जहाँ पे एक्सीडेंट हुआ है वहाँ के जो मेयर है बाल्टीमोर के मेयर, उन्होंने कैटेगोरिकली ये कहा है कि जो क्रू था ना शिप में, उन्होंने एसओएस एक मैसेज सेंड किया है जिससे ब्रिज पर बहुत सारी एक्टिविटीज रोक दी गई और हमने कई जानें बचाई हैं। अगर वो एसओएस मैसेज ना पहुंचता तो सिचुएशन बहुत ज़रा ख़राब हो सकती थी। और ये बात मत भूलिएगा, जो लॉ है इस एरिया का, बाल्टीमोर का जो लॉ है, वहाँ पे साफ साफ लिखा है कि जब भी एक शिप यहाँ से गुजरेगी तो दो जो यहाँ पर पायलट्स हैं वो अमेरिकन ही होने चाहिए, एक्चुअली इस रीजन के ही होने चाहिए, बाल्टीमोर के आसपास के ही होने चाहिए, दे मस्ट बी लोकल्स। तो एक बार को पायलट्स ने गड़बड़ कर दी थी, मगर जो क्रू था, इंडियन क्रू, उन्होंने कई लोगों की जान बचाई है, कई अमेरिकन की जान बचाई है। सैड बात पता है क्या है, ये फैक्ट कोई पढ़ेगा नहीं। जो मैंने आपको रेसिस्ट ट्वीट्स दिखाई थी ना इससे पहले इंडियंस के बारे में, दस मिलियन व्यूज़, पचास मिलियन व्यूज़ जितने भी थे, वो ज़्यादा लोग पढ़ेंगे और एक बड़ी आबादी के माइंड में वो ज़रा छप जाएगा, बट रियलिटी कई लोगों के सामने नहीं जा पाएगी। और यहाँ पे आप देख पाओगे अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडन, इनको भी ये बात बतानी पड़ी। यहाँ पे आप सुनिए, बीस सेकंड की क्लिप है,
No other reason to believe there's any intentional act here. Personnel on board the ship were able to alert the Maryland Department of Transportation that they had lost control of their vessel, as you all know and reported. As a result, local authorities were able to close the bridge to traffic before the bridge was struck, which undoubtedly saved lives.
which undoubtedly saved lives. तो ये बात अमेरिकन प्रेसिडेंट खुद कह रहे हैं, होपफुली कई लोगों तक ये बात पहुंचेगी। But at the same time मेरा यही मानना है कि इंडियंस को ना they have to take a stand कि जो रेसिज्म आज के समय रैम्पेंट है ट्विटर पे अगेंस्ट देम, क्योंकि मैं आपको बता दूं, आप किसी और के बारे में ऐसी बातें बोलो, किसी और कम्युनिटी को, किसी और कंट्री को ऐसे टारगेट करोगे ना आप, तो इमीडिएटली एल्गोरिदम वैसी ट्वीट्स दबा देता है। मगर इंडिया के केस में हमने देखा है कि व्हाट्स रॉन्ग विद इंडिया अगर आप ट्रेंड करो, सीधा ट्वीट ऊपर जाती है, उसकी विजिबिलिटी बढ़ जाती है। तो something needs to be done. यहाँ पे तो सच्चाई सामने आ गई। अगर इनको ना पड़ी होती, जो बाइडन सामने आके ना बोलते, बाल्टीमोर के मेयर सामने आके ना बोलते, बार बार हीरोज ना कहते इंडियन क्रू को, तो ये नैरेटिव बना रहे थे कि इंडियन फॉरेन वर्कर्स आए थे, देखो हमारा ब्रिज डिस्ट्रॉय कर दिया। तो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि ये जो इन्फॉर्मेशन है कि Indian crews made a warning undoubtedly saved lives, इस इन्फॉर्मेशन को फैलाइए, इस इन्फॉर्मेशन के बारे में दुनिया को बताइए। नहीं तो कोई फ्रांस का आदमी, कोई यूके का, कनाडा का, जर्मनी का, कोई आके आपकी कंट्री की इमेज नहीं बचाने वाला। You have to do it yourself. और कभी कभी यही बेस्ट तरीका होता है टू कॉम्बैट रेसिज्म। सच्चाई अंधकार को मिटा देती है। तो hopefully you will share this message and always remember, be proud to be an Indian. और।
तो भाई हम तो प्राउड करते ही है इंडिया को, और आप भी आप भी प्राउड करते हो, ये हम जानते हैं।
हाँ।
लेकिन ऐसी ऐसा जब मौका होता है ना, तभी आ, हम लोगों को एक साथ रहना बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
क्योंकि मैंने कई सारे वीडियो में जिक्र किया है कि भाई कई सारे कंट्री अमेरिका के साथ भले रिलेशन अच्छे हैं, लेकिन आंख बंद करके ऊपर भरोसा कभी नहीं करना है। मैं कभी नहीं करता अमेरिका के, क्योंकि मैंने जितने सारे आर्टिकल पढ़े ना उसमें मैं सब कुछ मैंने देखा। ये जब वायरल हुआ ना, तब भाई रेसिज्म इतना हुआ इंडिया के लिए।
हम्म।
फिर खुद जो बाइडन ने आके बोला कि भाई ये पूरा पूरा जो मामला है ना वो ये है, तब जाके थोड़ा बहुत शांत हुआ है।
हम्म।
और बाइडन ने कहा है कि भाई इंडिया वालों ने, मतलब जो एसओएस कहते हैं उसको, जो मैसेज पहुंचाते हैं उसको एसओएस कहा जाता है, जिन्होंने हमें टाइम टू टाइम मैसेज दिया गया और वो जो ब्रिज था उसको ब्लॉक कर दिया गया था ताकि वहां से कोई लोग मतलब निकले नहीं ऐसा।
हम्म मतलब हम्म। हम्म। हम्म मतलब निकले, हाँ, और कोई मतलब उस किसी की जान ना जाए।
बिल्कुल। और फिर वो जो गलती थी उन्हीं लोकल वहां के जो पायलट थे उन्हीं की ही गलती थी।
हाँ उन्हीं की वो दो पायलट वहां के ही होते हैं लोकल।
बिल्कुल, इसीलिए तो तुरंत एसओएस कर दिया गया था कि भाई ये गलती बड़ी हो चुकी है, आप ये कर दो ताकि अमेरिका की और जानें बच जाए।
हम्म।
हालांकि इसमें किसी की जान नहीं गई है, सेव कर ली है सबको, ब्रिज खत्म हो गया, ये तो ठीक है, ब्रिज तो, लेकिन किसी की जान तो नहीं की। अब ब्रिज तो दू, दूसरा बन जाएगा, क्योंकि जो इंसान की जान जाती है वो दोबारा नहीं आती है, वो तो गया, ठीक है।
हम्म। हम्म और और ये इन लोगों को मतलब फॉरेन के लोगों को कुछ भी बहाना चाहिए मतलब इंडिया के खिलाफ बोलने के लिए।
अरे वो वाइट चामड़ी वाले लोग है ना, वाइट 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 चामड़ी वाले लोग, वो तो भाई अभी थोड़ा बहुत ये अभी मोदी सरकार आई इतना सारा डेवलपिंग किया है तो इतना सारा हमारा देश का नाम बना है, तब जाके थोड़े बहुत ये शांत हुए हैं।
हाँ। हम्म। हम्म।
लेकिन ये लोग तो आपने वो सुना होगा ना, एक कौन सिंगर थी कि वो लोग, वो तो बोलते थे कि मेरा एक डिनर भी इंडिया अफोर्ड नहीं कर सकता वगैरह, जिसने जिन्होंने अंबानी ने डांस करवाया था उसके बेटे की शादी में, <laughs> पिछले आकाश आकाश की शादी में या ऐसा ऐसे ही को, कोई थी, ठीक है।
हाँ वो वो वो, वो रेहाना नहीं क्या? हाँ वो पिछली शादी में, हाँ। वो लेडी गागा, लेडी गागा की कौन थी? हाँ।
तो ये है भाई, भारत के सामने पंगा मत लिया करो।
हम्म।
और ये एलोन मस्क जो है ना, ये मेरे हिसाब से देखो, अब तो मेरे को लग रहा है इनको ही बॉयकॉट कर दो भाई इसको।
हाँ। ये ट्विटर अभी इनका है ना, एलोन मस्क का?
अब तो ट्विटर उसका ही है अभी, एक्स एक्स करके, ठीक है, मेरे को लग रहा है इसको ही बॉयकॉट कर दो।
हाँ मतलब एक्स, हाँ। तो ये वो भी यस ऐसा बोल रहे हैं, वो ट्वीट में हमने देखा कुछ भी।
हाँ नहीं, ये हालांकि ये मामला हुआ है लेकिन उसका पाँच छह साल पहले का था, तो इसके साथ लिंक मत किया करो, ठीक है।
हाँ।
बाकी दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी है ये आप comment में लिखकर जरूर बता दीजिएगा। आशा करेंगे प्रशांत धवन भाई ने आपको सब कुछ क्लियर कर दिया होगा, और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा।
हम्म।
फिलहाल हाँ बिल्कुल, आप आपके फ्रेंडों के साथ हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए और ये जो वीडियो है उसको आपके फ्रेंड के साथ आप भेज दीजिए ताकि सच्चाई तभी सबको पता चलेंगी और इन गोरे लोगों को आंसर मिल जाएगा।
हम्म और ये मैसेज मतलब सब सब हाँ आपके सारे फ्रेंड्स तक पहुंचा दीजिएगा आप। हम्म। हम्म। हम्म तभी सच्चाई पता चलेगी। हम्म।
बाकी वीडियो समाप्त करते हैं, आपसे विदाई ले रहे हैं, मिलते हैं और एक नए वीडियो में आपके साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत।